दोस्तों, 24 घंटे में 50 लाख रुपए इकट्ठे होने वाले हैं रिंकू शर्मा जी के परिवार के लिए। पूरी दुनिया से लोग रिंकू शर्मा जी के परिवार को आर्थिक मदद देने के लिए इकट्ठा हो रहे हैं, आगे आ रहे हैं। दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने अभी तक कोई मदद तो छोड़िए, संवेदना के दो शब्द तक नहीं बोले हैं। दिल्ली के एक बेटे को इतनी बुरी तरह कत्ल किया गया, लेकिन वोट बैंक की राजनीति में अंधे होकर Arvind Kejriwal दो शब्द नहीं बोलना चाहते कि कहीं उनका वोट कम ना हो जाए। हम तो अब सरकार से कोई मदद भी नहीं मांग रहे, पैसा भी नहीं मांग रहे, लेकिन दिल्ली के मुख्यमंत्री क्या किसी खास धर्म के या खास समाज के मुख्यमंत्री हैं जो एक बेटे की मृत्यु पर दो शब्द नहीं बोल सकते? मैं आभार व्यक्त करना चाहता हूं दुनिया भर के उन सभी लोगों का जो एक इस परिवार के लिए खड़े हुए हैं, आड़े वक्त में साथ आए हैं। ये संकल्प लिया है कि इस परिवार को ना कमजोर होने देंगे, ना अकेला पड़ने देंगे। मैं सोमवार को दोपहर को इस परिवार से मिलने के लिए जाऊंगा, आप सबकी शुभकामनाओं के साथ, आप सबकी संवेदनाओं के साथ, और आशा करते हैं कि तब तक लगभग एक करोड़ रुपए हम रिंकू शर्मा जी के परिवार के लिए इकट्ठा कर चुके होंगे और उनके परिवार को वह एक करोड़ रुपए मंडे को हम दे पाएंगे। आप सभी रिंकू शर्मा जी के परिवार के लिए मदद करते रहिए, कंट्रीब्यूट करते रहिए, क्योंकि दिल्ली की केजरीवाल सरकार ना इस परिवार के लिए दो शब्द बोलेगी, ना कोई सहायता देगी। ये रिंकू है, रेहान नहीं, इसीलिए इनके परिवार के लिए तो हमको और आपको ही खड़ा होना पड़ेगा।